Chandra grahan पर सबसे बड़ी कवरेज Zee News पर जारी है। दुनिया भर में चंद्र ग्रहण का कैसा नजारा है हम आपको तस्वीरों के जरिए दिखा रहे हैं। साथ ही साथ हमारे साथ सबसे बड़ा गेस्ट का पैनल मौजूद है जिसमें ज्योतिषी भी हैं जो कि हमें बता रहे हैं कि चंद्र ग्रहण का असर क्या होता है, मान्यताएं क्या हैं। साथ ही साथ हमारे साथ वैज्ञानिक भी हैं जो इस खगोलीय घटना के बारे में तमाम जानकारियां हमें दे रहे हैं। और इन सब के बीच पूरी दुनिया के अलग-अलग देशों से, अलग-अलग शहरों से तस्वीरें लगातार आप देख रहे हैं। वाराणसी से चंद्र ग्रहण की तस्वीरें, पटना, कोलकाता और एडिलेड से चंद्र ग्रहण की तस्वीरें आप लगातार देख रहे हैं। कुछ दिनों पहले सूर्य ग्रहण हुआ था और उस पर भी Zee News ने आपको हर तस्वीर दुनिया भर की दिखाई। और अब चंद्र ग्रहण का नजारा कैसा है हम आपको अलग-अलग शहरों से दिखा रहे हैं। दुनिया के अलग-अलग देशों में कैसा नजारा है यह हम आपको दिखा रहे हैं। चाहे ऑस्ट्रेलिया हो या फिर भारत का कोई शहर, किस तरह का नजारा देखने को मिल रहा है आप Zee News पर बने रहें। साथ ही साथ चंद्र ग्रहण को लेकर के चर्चा भी लगातार जारी है। ज्योतिषी बता रहे हैं कि मान्यताएं क्या हैं चंद्र ग्रहण से जुड़ी हुई, ये अशुभ होता है या फिर इसका कोई सकारात्मक असर भी होता है, जबकि वैज्ञानिक पक्ष इसका क्या है ये भी हम बता रहे हैं। और 2022 का ये आखिरी चंद्र ग्रहण है, इसे ब्लड मून भी कहा जाता है और 200 साल बाद ऐसा खास संयोग बनने की बात सामने आ रही है। कार्तिक पूर्णिमा पर खग्रास चंद्र ग्रहण की तस्वीरें, हैदराबाद की ये तस्वीर आप देख सकते हैं। बेहद खूबसूरत चंद्र ग्रहण का नजारा और साथ में तिरंगा भी लहराता हुआ। तो हैदराबाद हो, दिल्ली हो या फिर अलग-अलग शहरों का नजारा सिर्फ आप Zee News पर देख सकते हैं। दुनिया के अलग-अलग हिस्सों से हमारे साथ एक्सपर्ट भी जुड़ रहे हैं, वहां की तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। साथ ही साथ जानने की कोशिश कर रहे हैं कि इसके अलग-अलग पहलू क्या हैं, विज्ञान क्या कहता है, ज्योतिष क्या कहता है, क्या मान्यताएं हैं, अगर आस्था है तो क्या करें क्या ना करें, यह भी हम आपको बता रहे हैं। और सबसे बड़ा पैनल हमारे साथ मौजूद है। इतना बड़ा पैनल किसी भी न्यूज चैनल के पास नहीं है। Zee News पर हर अपडेट हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। चार तस्वीरें, गुवाहाटी, पटना, वाराणसी और एडिलेड की तस्वीरें आप देख सकते हैं। 2022 का आखिरी चंद्र ग्रहण बताया जा रहा है कि तीन साल बाद ही अब ऐसा चंद्र ग्रहण देखने को मिलेगा। तो सीधी तस्वीरें आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं, अपने शहर की ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया भर की तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। कितने बजे आप चंद्र ग्रहण का नजारा देख सकते हैं यह भी आपको हम इंफॉर्मेशन बैंड में अपने दिखा रहे हैं। आपके शहर में चंद्र ग्रहण कितने बजे होगा आप देख सकते हैं, लेकिन Zee News पर सबसे बड़ी कवरेज लगातार जारी है। और यह चंद्र ग्रहण क्यों खास है, क्या होता है चंद्र ग्रहण, खगोलीय घटना है और इस खगोलीय घटना का हम पर और आप पर क्या असर पड़ सकता है यह भी हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। ये चार तस्वीरें, चार शहरों की लाइव तस्वीरें इस वक्त आपको दिखा रहे हैं। गुवाहाटी, पटना, कोलकाता और हैदराबाद में इस वक्त चंद्र ग्रहण का नजारा कैसा है आप Zee News पर सिर्फ देख सकते हैं। लाइव चंद्र ग्रहण की तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं।
कुछ ही दिनों पहले सूर्य ग्रहण हुआ था और तब भी सबसे बड़ा पैनल, सबसे बड़ी कवरेज Zee News पर हमने दिखाई थी और अब पंद्रह दिनों बाद चंद्र ग्रहण का यह नजारा अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं। कई सौ साल बाद यह खास संयोग बना है। पांच तस्वीरें अपने टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, अलग-अलग शहरों में चंद्र ग्रहण किस तरह देखने को मिल रहा है। इस दौरान इसे ब्लड मून भी कहा जाता है। कहा जाता है कि चांद के ऊपर रोशनी नहीं पड़ती है सूरज की, लेकिन इस दौरान वहां जो धूल भरी आंधियां चलती हैं उसकी वजह से इसका रंग लाल हो जाता है और इसी वजह से इसे ब्लड मून भी कहा जाता है। हमारे साथ कई खास मेहमान इस चर्चा में जुड़े हुए हैं। साथ ही साथ सबसे पहले अगर बात करें छवि शर्मा, जो कि हमारे साथ कनाडा से जुड़ रही हैं। छवि, कनाडा में किस तरह का नजारा देखने को मिल रहा है?
समय तो आप लोगों से चर्चा करते करते ही यहाँ रात से सुबह हो चुकी है। आ, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे विंडो के बाहर एकदम सूरज की रोशनी अब छन के आप पहुंची है और डेफिनेटली सूर्य ग्रहण तो अभी भी इट्स चंद्र ग्रहण ऑन है इस समय भी। आ, लेकिन लोग टेलीस्कोप्स लेकर के मौजूद थे अपने अपने घरों के बाहर अपनी टेरेसेस पर। लेकिन ये जो जो सारी चर्चा आज चल रही है हमारी बड़ी इंटरेस्टिंग है। मैं तो I I believe in practice what you preach.
जी।
तो मेरा ये मानना है कि जो भी मैं यहाँ पर बोलती हूँ कभी भी अपने फॉलोअर्स को, क्लाइंट्स को, वही चीजें होती हैं जो कि मैं खुद प्रैक्टिस कर पाती हूँ। तो मैं आपको इंटरेस्टिंग बात बताऊं, खासतौर पे जो साइंटिस्ट पैनल यहाँ पर मौजूद है उनके लिए, मैं खुद एक मेडिकल स्टूडेंट रही हूँ और मेरे जो गुरु हैं, मेरे दादाजी, वो बहुत ही रैशनलिस्ट अप्रोच के थे और फिर वो एस्ट्रोलॉजर थे और उनसे हमने सीखा है।
जी।
मैंने वास्तु का ज्ञान लिया है, मेरे ब्रदर ने एस्ट्रोलॉजी सीखी है।
जी।
सो, हमने ये कुछ बड़ी कमाल की चीजें देखी हैं कि अगर किसी के, मतलब आप ये सोचिए कि चंद्रमा दूषित होने की वजह से अगर कोई बीमार है, बुखार है उसको, और वो इंसान अगर सिर्फ और सिर्फ चंद्रमा को जल दे रहा है, उससे उसका बुखार कैसे उतरता है, ये कमाल जब हम देखते हैं उसके बाद हम कन्विंस होते हैं और उसके बाद हम प्रीच करते हैं।
जी।
ऐसा नहीं है कि हमने सिर्फ कहीं सुन लिया, पढ़ लिया और हम कह रहे हैं इस बात को। बहुत स्ट्रिक्टली कन्विंस होने के बाद ही हम ये चीज यहाँ पर आप सबके सामने लेकर के आते हैं। And then that is
निश्चित तौर पर ज्योतिष को गणना माना जाता है, साइंस माना जाता है और हमारे साथ खास पैनल में कई ज्योतिष भी जुड़े हुए हैं। आप सबसे पहले यहां महिलाओं को हम मौका देते हैं। सुमन कोहली हमारे साथ हैं, राखी जी हैं और करिश्मा कौशिक जी हैं। करिश्मा, आपसे शुरुआत करेंगे। आप इस चंद्र ग्रहण में क्या करें क्या ना करें, इस पर लगातार हम चर्चा कर रहे हैं। जो दर्शक हमारे साथ जुड़े होंगे उनके लिए पहले यह बताएं कि इसे अशुभ क्यों माना जाता है और क्या ना करें।
देखिए, ग्रहण को हमेशा अशुभ ही कहा जाता है। वापस से मैं वही चीज कहूंगी कि ये मुहावरा है कि कुंडली में ग्रहण लग गया या आप हमारे जीवन में आए तो ग्रहण लग गया, तो ग्रहण को हमेशा अशुभ ही माना जाता है। मगर इसका जो इम्पैक्ट पड़ता है वो राशि के अनुसार लगता है, कौन से नक्षत्र में लग रहा है, कौन सी राशि में लग रहा है। तो मेष और भरणी नक्षत्र में लग रहा है, मेष राशि में, भरणी नक्षत्र में, तो कहीं ना कहीं इस जाति के लोगों को, यानी मेष राशि के लोगों को, मेष लग्न के लोगों को और भरणी नक्षत्र में जन्मे लोगों को सबसे ज्यादा ध्यान रखने की जरूरत है। अब यहाँ पे इतनी देर से यही डिबेट चल रही है कि गर्भवती महिलाएं जानी चाहिए बाहर या लोगों को चांद में निकलना चाहिए या नहीं निकलना चाहिए। गर्भवती महिलाओं का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, हम भी बाहर बैठे हैं इस समय पे, हम भी अपने घरों से बाहर ही बैठे हैं, तो कोई इतनी आपको तकलीफ की जरूरत नहीं है।
जी।
मगर जो गर्भवती महिला होती है, क्योंकि उनके गर्भ में संतान होती है, हमें सबसे पहले आने वाली संतान का ख्याल रखना है। इसीलिए हम सबसे ज्यादा कहते हैं कि गर्भवती महिलाओं को इस समय पे ध्यान रखना चाहिए, चंद्रमा या सूरज की रोशनी में नहीं आना चाहिए जब सूर्य ग्रहण पड़ता है तो भी और चंद्र ग्रहण पड़ता है तो भी, क्योंकि कहीं ना कहीं ऑटिस्टिक होने का या और भी बहुत सारी चीजें होने का बच्चे पे प्रभाव पड़ता है।
जी।
इसलिए इस समय पे सिर्फ भगवान को याद करना चाहिए।
ठीक है। जी राखी, क्या करें क्या ना करें?
इस वक्त जब ग्रहण चल रहा है तो सबसे पहले जाप करें, लड़ाई ना करें, खाना ना खाएं, संभव हो तो पानी ना पिएं, सोए ना, किसी की निंदा ना करें, बुराई ना करें, फ्यूचर प्लान्स के बारे में सोचें, पॉजिटिव सोचें। बहुत ही हमारे यहाँ ना, अगर आप शास्त्र पढ़ेंगे तो ग्रहण को एक पर्व बताया गया है, मतलब हम बुरा नहीं मानते हैं, मतलब इस टाइम पर पर्व आप खुद बनाएंगे ना, आप तपस्या कीजिए, आप पाठ कीजिए, भगवान का नाम लीजिए, मंगलवार है हनुमान चालीसा पढ़िए, आप अपने फ्यूचर के बारे में सोचिए, माँ बाप की सेवा कीजिए, आप ग्रहण के बाद दान कीजिए, दान क्या करेंगे इस वक्त वो प्लानिंग करिए, आप कोशिश करिए काले और नीले कपड़े आपने ना पहने हो, इस वक्त आपको सफेद कपड़े पहनने चाहिए जो आपको पॉजिटिविटी देते हैं।
जी।
और सबसे महत्वपूर्ण बात, इस वक्त ओम नमः शिवाय शिवाय नमः का जाप, नमः शिवाय का जाप, शंकर भगवान का जाप, क्योंकि उनके मस्तक पर ही चंद्रमा है और मां के साथ बैठे जिनका चंद्रमा कमजोर है, मां से वीडियो कॉल पे बात करें, मां के पैर छुएं, मां का आशीर्वाद लें, मां को गंगा जल पिलाएं और ग्रहण के बाद स्वयं भी गंगा जल पिएं और देश और दुनिया का भी भला हो, धरती मां को भी प्रणाम करें और देश में शांति हो, इसकी भी कामना करें।
जी।
क्रिकेट प्रेमी जो हैं और वो चाहते हैं कि हम वर्ल्ड कप जीतें, तो क्रिकेट जीतें इसके नाम की एक हनुमान चालीसा पढ़ लीजिए, तभी मंगल हमें क्रिकेट जिताता हुआ दिख रहा है।
जी।
अन्यथा अगर कोई ग्रह चौदह तारीख को अपना स्थान परिवर्तन कर रहा हो तो उसका असर चौबीस घंटे पहले से ही हमें दिखना शुरू हो जाता है, क्योंकि जैसा कि मेरी सहेली ने बताया कि तेरह तारीख को फाइनल है, मुझे क्रिकेट में ज्यादा इंटरेस्ट नहीं है तो मुझे नहीं पता था, तो चौदह को मंगल जब स्थान परिवर्तन कर रहा है तो उसका असर हमारे खेलों पर जरूर दिखेगा।
जी।
और बात सिर्फ क्रिकेट की नहीं है, आगे भी जो खेल होने वाले हैं खिलाड़ियों पर भी दिखेगा, खेलों पर ही नहीं खिलाड़ियों पर भी दिखेगा, तो इसलिए एक एक बार हनुमान चालीसा तो बनता है।
जी। ठीक है। कृष्णा शर्मा जी, क्या करें क्या ना करें, जो दर्शक अभी हमारे साथ जुड़े हैं, वैसे तो काफी देर से यह चर्चा चल रही है और इससे पहले हम ये भी बात कर रहे थे कि ये अंधविश्वास है या फिर ये आस्था है, इसको लेकर के ये बहस लगातार चलती रहेगी। लेकिन जो दर्शक अभी हमारे साथ जुड़े हैं उनके लिए कुछ संदेश, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए?
देखिए, अभी हम लोग बहुत सारे उपाय बता रहे हैं, कुछ लोग करेंगे, कहेंगे नहीं हमें इसका तो असर नहीं हुआ, और कई लोग करेंगे उनको फर्क पड़ेगा। एक चीज करना पड़ेगा, हम कितना भी आपको उपाय बताएं मगर वो उपाय कब फेल होता है। चंद्रमा को हम माँ मानते हैं, जब अपनी माँ का आप अनादर करते हैं, माँ को वृद्धाश्रम छोड़ाते हैं, माँ पे अत्याचार करते हैं, तो ऐसों को तो कोई उपाय भी आप कर लीजिए कोई फर्क नहीं पड़ता। अब उपाय एक और होता है, चंद्रमा मन का कारक है, तो इसके लिए सबसे अच्छा उपाय है हम मन में जाप करना चाहिए। मन में जाप कर रहे हैं, प्लस जो है हमारे भमरी जो हम योग बताते हैं कि इसके जरिए जो हम ओम का उच्चारण करते हैं, ये हमारे आज्ञा चक्र को जो है बहुत अच्छे से एकदम उसके चक्र, चक्र को इतना अच्छा बनाता है कि ताकि जो है आप सामने वाले से अगर किसी से बात करते हो तो आपकी बातों का असर पड़ता है, आपकी मेमोरी जो है बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो जाती है। ये पढ़ने वाले जो बच्चे हैं, जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए इस तरीके का अगर आप आसन करते हैं, इस तरीके का अगर ओम का उच्चारण करते हैं, मन में उच्चारण करते हैं, डेफिनेटली जो है ये जो जब आप कान को बंद कर लेते हैं, आंख और नाक इसको बंद कर लेते हैं, जब ओम का उच्चारण करते हैं तो आपके अंदर एकदम कंपन सी होती है, वो आपके बॉडी को एकदम जो है क्लीन करती है, इससे जो है आपको बहुत बेनिफिट होगा।
जी।
मगर फिर जाते जाते कहेंगे, अगर आपने अपने माँ का सम्मान नहीं किया, फिर आप चाहे चंद्र ग्रहण का कोई भी उपाय कर लीजिए, सब बेकार है।
ठीक है, हमारे साथ अरविंद शुक्ला जी हैं, ज्योतिषी हैं। अरविंद जी, क्या करें क्या ना करें इस चंद्र ग्रहण के दौरान?
देखिए, बहुत ही मुझे मुझे थोड़ा समय दें और मैं बहुत ही थोड़े समय में आपको क्लियर बता दे रहा हूं क्या करें क्या ना करें। चंद्र ग्रहण में आप इस टाइम पे भूल करके भी किसी भी प्रकार से आप जो है किसी की निंदा ना करें। एक बात ये करना क्या है आपको, करना ये है कि अनन्य भाव से भगवान शिव के मंत्रों का जाप करें, क्योंकि भगवान शिव के मस्तक में ये विराजमान चंद्रमा है और चंद्रमा जिनकी कुंडली में पीड़ित है, जैसे कि मैं बड़ी स्पीड से बोल रहा हूं, चंद्रमा में राहु की महादशा या राहु में चंद्रमा की महादशा चल रही है तो निश्चित रूप से जो है मेष लग्न वाले व्यक्ति पीड़ित होंगे।
जी।
ऐसी स्थिति में आप जो है चंद्रमा ग्रह के मंत्र का जाप करें और भगवान शिव के मंत्रों का जाप करें। जिनकी कुंडली में चंद्रमा राहु के साथ है उनका ग्रहण योग बनेगा, जिनकी कुंडली में चंद्रमा शनि के साथ है उनका विष योग बनेगा, जिनकी कुंडली में चंद्रमा शनि के, शनि के साथ है तो विष योग बनेगा और जिनके चंद्रमा सूर्य के साथ है क्षीण योग बनेगा।
जी।
तो ऐसी स्थिति में किसी भी तरह से चंद्रमा आपका यदि पीड़ित है, अनन्य भाव से बिल्कुल जिसको कहते हैं सदा सच्चिदानंद दाता पुरारी, जो इस पृथ्वी को, भूमंडल को, एक इंसान को नहीं पूरे भूमंडल को यदि कोई दे सकते हैं और जो हरण करते हैं हर हर महादेव, उन भगवान शिवशंकर भोले के मंत्रों का जाप करें, निश्चित रूप से आपकी चंद्रमा की अरिष्टता राहु केतु शनि आदि ग्रहों की अरिष्टता जड़ से खत्म हो जाएगी।
जी।
ग्रहण के लगने से पूर्व आपने स्नान कर लिया हो तो अच्छी बात है, नहीं है तो ग्रहण के बाद आप स्नान कीजिए। स्नान करने के बाद कुछ सफेद चीजें जैसे चावल, चीनी, दही, दूध, सफेद वस्त्र आदि आप लेके मंदिर अवश्य पहुंचे। इसमें जिसकी पास जैसी व्यवस्था हो, इनकी यानी जिसकी जैसी आर्थिक स्थिति इलाउ करती हो, ऐसा आप जरूर करें।
जी।
और एक बार फिर मैं कह दूं, जो कि कहते हैं कि ये नहीं, ये खगोलीय घटना तो है और जो वैज्ञानिक इसको नहीं मानते हैं, वेद में कहा गया है वेदस्य निर्मलम चक्षु ज्योतिष शास्त्र कल्मषम। यह वेद की चक्षु है, नेत्र है, अर्थात हमारे भविष्य में क्या घटना है क्या नहीं घटना है। आज से एक हजार साल पुराना भी यदि आप कोई पूछते हैं कि ग्रहण कब पड़ेगा, तो ये हमारा ज्योतिष बता देगा ग्रहण अब पड़ेगा, अमुक त्योहार इस टाइम पे पड़ेगा, अमुक चीज इस टाइम पे पड़ेगी। तो हजारों साल से होता चला आ रहा है, ये प्राकृतिक है और ग्रहण अरिष्ट होता है, लेकिन किस स्थिति में कैसे होता है वो व्यक्ति की जन्मपत्री, व्यक्ति के ग्रह, व्यक्ति के आदि आदि चीजों से सुनिश्चित रूप से पता चलता है।
जी। ठीक है, Chandra grahan का कुंडली पर क्या असर पड़ता है यह भी हम जानने की कोशिश करेंगे। इस दौरान तस्वीरें जो आ रही हैं अपने दर्शकों को दिखा दें, दुनिया के अलग अलग हिस्सों से तस्वीरें, एरिजोना, अमेरिका के एरिजोना की तस्वीरें, हवाई, ऑस्ट्रेलिया के एडिलेड की तस्वीर, भारत के वाराणसी, पटना, कोलकाता, गुवाहाटी समेत देश के और दुनिया के अलग अलग हिस्सों में चंद्रग्रहण की कितनी सुंदर तस्वीरें आ रही हैं ये अपने दर्शकों को हम दिखा रहे हैं। Zee News पर सबसे बड़ी कवरेज जारी है, तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं, लगातार लाइव तस्वीरें जो आ रही हैं वो भी आपको दिखा रहे हैं। साथ ही साथ हमारे साथ ज्योतिष हैं, वैज्ञानिक भी जुड़ रहे हैं, उनसे हर पहलू पर चर्चा भी कर रहे हैं और ये सबसे बड़ी कवरेज लगातार जारी है। चंद्र ग्रहण आस्था है या विज्ञान, ये बहस लगातार चलती रहेगी, लेकिन जो लोग आस्था रखते हैं, जो मानते हैं, उन्हें क्या करना चाहिए मन को शांत करने के लिए और कुंडली पर क्या कुछ असर पड़ता है, ये जानने के लिए हमारे साथ कुछ और खास ज्योतिषी भी जुड़े हुए हैं। आचार्य सचिन शिरोमणि जी हमारे साथ हैं, साथ ही साथ आचार्य वल्लभ जोशी जी हैं और प्रतीक भट्ट भी हमारे साथ हैं। सचिन शिरोमणि जी, अगर चंद्र की बात की जाए तो चंद्र का हमारी कुंडली में कितना अहम योग होता है और चंद्र ग्रहण जो ये बन रहा है इसका क्या कुछ असर पड़ सकता है, क्या उपाय होने चाहिए?
बिल्कुल, देखिए चंदन, बहुत अच्छा आपका प्रश्न। चंद्रमा के आधार पर ही कुंडली का निर्माण होता है। चंद्रमा चौथे भाव के कारक होते हैं। चंद्रमा हमारा मन है, चंद्रमा हमारी मां है, और जो इस चराचर सृष्टि के अंदर जो जीव हैं, वनस्पतियां हैं, वो सब चंद्रमा से प्रभावित हैं। अब ये जो ग्रहण है इस समय जो चल रहा है मेष राशि और भरणी नक्षत्र में, मेष राशि का स्वामी सभी लोग जानते हैं मंगल है और नक्षत्र स्वामी है शुक्र। तो मंगल और शुक्र दोनों प्रभावित होंगे। इनमें जन्मे जितने जो लोग हैं उनके स्वास्थ्य पर बहुत अच्छा असर नहीं पड़ने वाला। बात करें कि चंद्रमा का क्या दुष्प्रभाव दुष्प्रभाव जो है वो आगे हो सकता है। एक पक्ष तक अर्थात पंद्रह दिन तक चंद्रमा का दुष्प्रभाव जरूर रहेगा। आने वाले समय में चंदन, मैं आप ही के माध्यम से, इसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से कह रहा हूं कि जलीय कोई आपदा आ सकती है, कोई ऐसी दुर्घटना हो सकती है, तो लोगों को अवेयर रहने की जरूरत है।
जी,
जैसा कि सूर्य ग्रहण हुआ था तब भी हमने इसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से कहा था कि कुछ जनमानस की हानि हो सकती है, जैसा कि मोरबी की घटना हुई। तो ये छोटी छोटी चीजें अगर हम लापरवाही ना करें, वो लापरवाही का एक नतीजा था, जैसा कि अभी अदिति जी ने भी बताया, तो हमें कोई लापरवाही नहीं करनी है, कोई जल्दबाजी नहीं करनी है, हमें कोई अपने अदम्य साहस को किसी को दिखाना नहीं है कि हमारे अंदर साहस कूट कूट के भरा है, साहब हम तो चंद्रमा देखेंगे और ये कर देंगे और वो कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला।
जी। जी,
अपने मन को एकाग्र करिए, चंद्रमा मन का कारक है, नमः शिवाय मंत्र का जाप करिए और ग्रहण काल जैसे ही समाप्त हो तो गंगा जल का स्नान जरूर करिएगा। गंगा जल अपने स्नान के पानी में डालिए और उसे स्नान करिए, और हो सके तो यथासंभव जरूरतमंद लोगों को सफेद चीजें, चावल हो गया, कपड़ा हो गया, और आजकल वेदर भी चेंज हो रहा है चंदन, तो उसमें लोगों को ऊनी वस्त्र भी आप दे सकते हो, तो उससे भी आपको बेनिफिट बहुत होगा।
जी, ठीक है। आचार्य जोशी जी, क्या करना चाहिए, क्या असर पड़ता है इस चंद्र ग्रहण का कुंडली के हिसाब से?
चंदन जी, बहुत सार्थकता के साथ में हमारे ज्योतिषाचार्यों ने, बहनों ने और वैज्ञानिकों ने भी अपना पक्ष रखा। हम वैज्ञानिकों का अभी हमारे डीआरडीओ से डॉक्टर साहब बोल रहे थे, बड़ा सुंदर समन्वयात्मक, लेकिन कुछ कभी न कभी ग्रह की ऐसी स्थिति हो जाती है व्यक्ति के मन पर प्रभाव करने के कारण हम कुछ व्यक्तिगत कुंठाओं को उस विज्ञान या ज्योतिष के माध्यम से डालने की कोशिश न करें, ये मैं इसमें कहना चाहूंगा।
जी।
जैसे कि हमारे एक सार्थक बहस होती है। अच्छा, प्रभाव तो है, ग्रह की स्थिति है, मंगल मंगल का सेनापति योग भी बन रहा है,
बिल्कुल,
इसलिए मंगल देखिए,
मंगल शनि का षडाष्टक योग भी है,
मंगल संगल षडाष्टक है और
जी।
सूर्य शुक्र का नीच भंग राजयोग है, बिल्कुल।
राहु जो है, राहु जो है शत्रु भाव में बैठा है, इसलिए शत्रु भड़केंगे और दमन भी होगा।
जी,
शत्रु ही नहीं होंगे, दमन कैसे होगा?
ठीक है।
इसलिए क्रिकेट के जगत में भी, क्योंकि भारत की जन्म कुंडली में मैं बहनों की बात का समर्थन करते हुए आगे बढ़ाता हूं, शुभकामना देता हूं, क्योंकि भारतवर्ष की जन्म कुंडली में बहुत बढ़िया ग्रह योग बन रहे हैं,
जी,
बिल्कुल।
तो इसलिए वो भारत का प्रतिनिधित्व करती हुई हमारी टीम जा रही है, वहां से भारत जीतता है, व्यक्ति नहीं जीतता है।
जी,
इसलिए उस दृष्टि से भी बहुत शुभकामना। हनुमान चालीसा आपने बता दिया, जब हनुमान जी पहुंचेंगे तो कोई चिंता का विषय ही नहीं है। अब हम अपने विषय में चलते हैं आगे।
ठीक है।
इसमें आराधना साधना की बड़ी गंभीरता से बात होगी। सबसे पहले बात है मंगल और राहु के लिए शिव परिवार, मैंने पहले भी कहा, और उसमें भगवती जगदम्बा, भगवती कलो चंडी विनायको, भगवती जगदम्बा की आराधना। और जगदम्बा की आराधना के लिए ओम ऐं ह्लीं क्लीं चामुंडा विच्चे बीज मंत्र उनका जो है नवार्ण मंत्र है, ओम दुंग दुर्गा दुर्गाय नमः। या मैं और भी सहज रूप में जैसे अभी हमारी राखी जी और बहनें बता रही थी कि हमें जैसे माँ, माँ शब्द, गाय का बछड़ा भी होता है ना, पहले माँ निकलता है उसके मुख से, तो माँ की जो ध्वनि है, माँ की ध्वनि ममतामय है, उस ममतामय ध्वनि से निकला हुआ मंत्र जो है सभी देवताओं को प्रसन्न करता है।
जी। जी। जी।
इसीलिए भगवती की आराधना, देव्या पाप रतो विभेति मनुजः।
जी।
संसार में अब एक चीज और बता रहा हूं, युद्ध की स्थिति आ रही है, युद्ध की स्थिति में यूक्रेन और रूस में चल रहा है, यूरोप उबल रहा है।
बिल्कुल।
और अभी एक चीज इस चैनल के माध्यम से कह रहा हूं मैं, यह ट्रंप की कुंडली बहुत प्रभावी होने वाली है।
ठीक है, मिड टर्म इलेक्शन है, शायद आप इस पर जिक्र कर रहे हैं कि रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स के बीच वहां मिड टर्म इलेक्शन में मुकाबला है और ट्रंप का पलड़ा काफी भारी बताया जा रहा है।
और
प्रतीक भट्ट, कुछ इसमें ऐड करना चाहेंगे आप कि क्या कुछ असर पड़ता है?
जी सर, प्रथम आप, आप एक प्रश्न बार बार कह रहे हैं, क्या करें क्या ना करें, तो जो भी करें पक्के मन से करें। अगर पक्के मन से नहीं करेंगे तो चंद्र का प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो जो भी पूजा हमारे तमाम विद्वान जनों ने बताई उसे पक्के मन से करें। तमाम लोग सोचते हैं फायदा होगा या नहीं होगा, ऐसा नहीं इसके बाद भी मुझे दिक्कत हो अगले चौदह दिन, जैसे ज्योतिषी लोग कह रहे हैं। तो पक्के मन से करिए, सात्विक विचार से करिए, क्योंकि इस दौरान जो भी विचार, जो भी तरंगे आप ब्रेन को दे रहे हैं, चंद्रमा मनसो जात का मन से लेके वो पूरे ब्लड में प्रवाहित हो रही है। तो सबसे पहले पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिविटी फैलाइए। फिर ग्रहण किसको लगा? चंद्र को। किसने लगाया? राहु ने लगाया। राहु की उत्पत्ति कहां हुई? उज्जैन में, ज्योतिष के अनुसार।
जी।
तो महाकालेश्वर, महाकाल का स्मरण करके सिर्फ और सिर्फ नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, रुद्राष्टक का पाठ करें, बहुत बेहतर होगा। अभी भी कुछ मिनट में देख पा रहा हूं।
नहीं, लेकिन कहा जाता है कि पूजा नहीं करनी चाहिए, तो पूजा अगर नहीं करनी चाहिए तो जाप कैसे
नहीं, पूजा पूजा पूजा
मंत्र का जाप बोला।
करें?
मंदिर में कपाट बंद होते हैं, लेकिन आप मन में पूजा कर सकते हैं, आप मंत्रों का
पूजा और जप में अंतर
जी।
उच्चारण कर सकते हैं।
है चंदन जी,
ओम श्राम श्रीम श्रोम सा चंद्रम से नमः, इस मंत्र का पाठ करिए।
मानसिक पूजा।
जी।
शिव अमोघ कवच कहीं ना कहीं एक वरदान साबित होता है उन लोगों के लिए जिनका चंद्रमा या राहु एक साथ बैठे हैं कुंडली में कहीं भी। और हम बार बार आपसे कह रहे हैं, हम डरा नहीं रहे हैं भाई। ग्यारह राशियां होती है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा ज्यादा। मेष राशि जिसकी है, जिसका भरणी नक्षत्र है और खास तौर से उन पर प्रभाव है, उन पर भी तब जब चंद्र राहु की दशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर चल रही है तब।
जी।
तो
बहुत सुंदर।
जी।
अगर आप 130 करोड़ में निकालेंगे तो मुश्किल से 13 लाख भी नहीं निकलेंगे। तो इसलिए डरना घबराना नहीं है, लेकिन इस बात को समझना, इंपैक्ट आप पर भी होगा।
जी।
अगर आप निगेटिव ख्यालात देंगे तो इसकी आपकी दशा ना भी हो, आपकी मेष राशि ना भी हो तो भी इंपैक्ट आएगा।
जी।
लेकिन जिनकी राशि है, जिनका नक्षत्र है, उनको बहुत सचेत रहना है। हर बार कह रहा हूं, सावधान रहना है, डरना मना है, सावधान रहना है।
ठीक है। छवि शर्मा इसमें कुछ ऐड करना चाह रही हैं, आप उंगली उठा रही थी।
तो जी ये मेरी माला चल रही है, ये उसकी उंगली है, माला झोली की उंगली है जी।
अच्छा ठीक है। आ,
बाकी ऐड ये है कि ये बड़ा हिडन, हिडन फैक्ट्स का समय होता है जब भी कभी ग्रहण आता है, क्योंकि ये राहु इम्पैक्टेड समय होता है और क्योंकि जब चंद्र ग्रहण होता है तो ये जो है मन के जितने भी आपके हिडन फैक्ट्स होते हैं वो बाहर लेके आता है। और सांप जैसे कि जो जानवर होते हैं वो अपनी स्किन चेंज करते हैं इस समय पर, तो इंसान को भी ये चाहिए। शास्त्र कहते हैं कि आपके जो पुराने वस्त्र हैं उनका दान आप जरूर करें इस समय। पुराने वस्त्र का खास तौर पे दान बताया गया है। तो ये जो टाइम है, ये जो आपके पुरानी ऐसी चीजें हैं, specially you have to disconnect with your bad past. अगर आपकी कोई पास्ट की ऐसी मेमोरीज हैं जिन्होंने आपको ग्रसित करके रखा हुआ है, जिनको, जिनका प्रेशर और जो वजन है जो आप ढो रहे हैं जिससे कि आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, उसको इस समय कट कर देने का, छोड़ देने का बहुत उत्तम समय होता है।
जी।
और चंद्रमा जो है इसमें आपको हेल्प कर सकता है। इनफैक्ट ये जो ग्रहण का समय है इसको पॉजिटिवली आप कैसे इसका यूज कर सकते हैं ये सोचना चाहिए, क्योंकि ये टाइम ट्रांजिशन का भी समय होता है।
जी।
तो ट्रांजिशन, ये ट्रांजिशन जो लूनर ट्रांजिशन है आपको कैसे हेल्प कर सकता है कि आप अगर इस समय सही पकड़ लें, नब्ज अगर पकड़ लें कि तो जो चीज नहीं हो पा रही है वो हो पाएगी। जो आप छोड़ना चाह रहे थे पुराने, अ, पुरानी रिलेशनशिप्स को या पुरानी ऐसी चीजों को, पुरानी ऐसी बातों को जिन्हें नहीं छोड़ पा रहे थे, पुराने किस्से और आपके परेशानियां, वो सब छूट सकते हैं। बहुत कुछ है ऐसा जो कि आप कर सकते हैं। बेसिकली ये हिडन चेंजेस लाने का समय होता है और बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल चेंजेस भी लेकर के आ सकते हैं। जैसा कि पूरा हमारा जो एस्ट्रोलॉजर पैनल बोल रहा है कि बहुत सारे, अम, अनप्रेडिक्टेबल चेंजेस आ सकते हैं, खासतौर पे जो जल से संबंधित है, क्योंकि चंद्रमा जल का कारक है और क्योंकि मैं वास्तुशास्त्र पर ज्यादा बोलना पसंद करती हूँ, इसलिए ज-, जिन लोगों का खास तौर पर नॉर्थ जोन प्रभावित होगा और नॉर्थ वेस्ट जोन प्रभावित है, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और रियल एस्टेट में, रियल एस्टेट में बहुत ज्यादा उतार चढ़ाव आने के चांसेस मुझे इस बार, अ, लग रहे हैं। और खास तौर पे ऐसा रियल एस्टेट जहां आसपास पानी हो, ऐसे रियल एस्टेट में, अ, उतार चढ़ाव आने के चांसेस ज्यादा हैं।
जी। ठीक है, हमारे पास पूरा पैनल मौजूद है और ऐसे में हम कोशिश ये कर सकते हैं कि हर एक जो राशि होती है उसके जातक को आप चुन लें और उसको क्या करना चाहिए उसके बारे में आप विस्तार से बता सकते हैं। आप, हम ये चाहेंगे करिश्मा आप शुरू करें, पहले जो राशि होती है उसके जातक के लिए क्या उपाय हो सकते हैं अगर आप दर्शकों को बता सकें।
देखिए, मेष राशि है सबसे पहली, और इसी में ही अगर देखा जाए तो ग्रहण लग रहा है मेष राशि के जातकों को, तो आपको सतर्क रहने की जरूरत है। इस समय पर सफेद चीजों का दान करें, जैसे घी है या चावल है या चीनी है, दूध है, इन सब चीजों का दान करें, आटे का दान करें, गेहूं का भी कर सकते हैं, हालांकि सूर्य से संबंध रखता है गेहूं, मगर इस समय पर अगर देखा जाए तो आप लोग जो है सफेद वस्त्रों का दान करें, सफेद चीजों का दान करें, भगवान शिव की उपासना करें, ओम नमः शिवाय या फिर नमः शिवाय का जाप करें।
जी। जी जी ठीक है। राखी, आप कौन से जातक के बारे में बताना चाहेंगे?
देखिए, मैं वृषभ राशि की बात करूंगी जो कि नंबर दो है, उसी से लाइन से ही चलते हैं।
जी
वृषभ राशि का स्वामी शुक्र है और भरणी नक्षत्र का स्वामी भी शुक्र है, जिसमें ये ग्रहण लग रहा है। तो महिलाओं के लिए ग्रहण अच्छा नहीं है। बड़े पद पर।
ठीक है।